neta ji का चश्मा, Prashnottar part 2। अति महत्वपूर्ण प्रश्न। संकेत, इस दृष्टि से ये एक सफल और सराहनीय प्रयास था। केवल एक चीज़ की कसर थी जो देखते ही खटकती थी, नेताजी की आँखों पर चश्मा नहीं था। यानी चश्मा तो था लेकिन संगमरमर का नहीं था। एक सामान्य और सचमुच के चश्मे का चौड़ा काला फ्रेम मूर्ति का, मूर्ति को पहना दिया गया था। हवलदार साहब जब पहली बार इस कस्बे से गुजरे और चौराहे पर पान खाने के लिए रुके, तभी उन्हें इसे लक्षित किया और उनके चेहरे पर एक कौतुक भरी मुस्कान फैल गई। वाह भाई, ये आइडिया भी ठीक है, मूर्ति पत्थर की लेकिन चश्मा रियल। प्रश्न एक, संगमरमर की मूर्ति पर चश्मा क्यों नहीं लग सका? कारण बताते हुए समझाइए। पहले तो नगर पालिका ने मूर्ति को बनाने के लिए किसी बड़े मूर्तिकार की खोज में बहुत समय और पैसा बर्बाद कर दिया। कुछ समय चिट्ठी पत्री में ही बर्बाद हो गया, परंतु अंत में उन्हें ये मूर्ति गांव के स्कूल के ड्राइंग मास्टर मोतीलाल जी को ही बनाने के लिए देनी पड़ी। उनके पास भी केवल एक महीने का ही समय था और उन्होंने निश्चित समय में बहुत अच्छी सुंदर मूर्ति बनाकर दे दी, परंतु जल्दबाजी में वे चश्मा बनाना भूल गए थे या पारदर्शी चश्मा बनाने में असफल रहे होंगे। प्रश्न दो, सामान्य चश्मे से चश्मे से आप क्या समझते हैं, ये किसने लगाया था? सामान्य चश्मे का तात्पर्य एक साधारण व असली चश्मे से है जो कि साधारण शीशे व प्लास्टिक या अन्य किसी वस्तु से बनाया गया होगा, ना कि संगमरमर से। उसका फ्रेम काला व चौड़ा था। वह चश्मे मूर्ति की कमी को पूरा करने के लिए कस्बे के अपाहिज बूढ़े चश्मे वाला लगाया करता था, जिसका नाम कैप्टन था। प्रश्न तीन, चश्मा लगाने वाला कौन था? उसके द्वारा चश्मा लगाने का क्या कारण था? चश्मा लगाने वाला कस्बे का एक लंगड़ा व्यक्ति था जिसका नाम कैप्टन था। वह अपाहिज था, परंतु अच्छी सोच रखने वाला देशभक्त था। उसे मूर्ति पर चश्मे की कमी खटकती थी, अतः वह अपनी ओर से उसे पूरा करने का प्रयत्न करता था। वह एक सच्चा देशभक्त था जो उन करोड़ों गुमनाम नागरिकों में से एक था जो अपने योगदान से स्वतंत्रता सेनानियों का सम्मान करते हैं और उनके प्रति अपनी श्रद्धा को बनाए रखते हैं। प्रश्न घा, हालदार साहब ने उसके चश्मा लगाने पर क्या सोचा? उनके भाव व विचार लिखिए। उत्तर, हालदार साहब ने कैप्टन चश्मे वाले की मूर्ति की कमी को पूरा करने के लिए किए गए प्रयास की सराहना की व उससे बहुत प्रभावित हुए। उन्होंने पान वाले से पूछा, क्या वह चश्मे वाला नेताजी की फौज का कोई सिपाही था? पान वाले को उसका मजाक उड़ाने के लिए उन्होंने उन्हें उन्होंने उसे डांटा। उनके मन में देश प्रेम की भावना जागृत हो गई। उन्हें खुशी हुई कि आज भी स्वतंत्रता सेनानियों के बलिदान व उनका सम्मान बनाए रखने के लिए लोग प्रयासरत रहते हैं। संकेत, दूसरी बार जब हालदार साहब उधर से गुजरे तो उन्हें मूर्ति में कुछ अंतर दिखाई दिया। ध्यान से देखा तो पाया कि चश्मा दूसरा है। पहले मोटे फ्रेम वाला चौकोर चश्मा था, अब तार के फ्रेम वाला गोल चश्मा है। हालदार साहब का कौतुक और बढ़ा, वाह भाई क्या आइडिया है, मूर्ति कपड़े नहीं बदल सकती लेकिन चश्मा तो बदल ही सकती है। तीसरी बार फिर नया चश्मा था। प्रश्न एक, हालदार साहब कहाँ व क्यों रुकते थे? उनकी उत्सुकता का कारण भी लिखिए। हालदार साहब हर पंद्रहवें दिन उस कस्बे से गुजरते थे, तब वह उस मूर्ति वाले चौराहे पर एक पान की दुकान पर पान खाने के लिए रुकते थे। उन्हें उस मूर्ति को ताकते रहना बहुत पसंद था। जब उन्होंने तीन बार मूर्ति पर चश्मे बदलते हुए देखा तब उन्हें उत्सुकता हुई तथा वह आश्चर्यचकित हो गए। वह जिज्ञासापूर्ण उन्होंने पान वाले से पूछा कि मूर्ति का चश्मा बार बार कैसे बदल जाता है।
प्रश्न दो, चश्मे अलग अलग तरह के क्यों लगाए जाते थे? समझाकर लिखिए। मूर्ति की कमी को पूरा करने के लिए कैप्टन चश्मे वाला उस पर चश्मा लगा देता था, परंतु उसके चश्मे बदलने का मुख्य कारण ये था कि जब भी कैप्टन चश्मे वाले को की दुकान पर कोई ग्राहक आता और वैसे ही चश्मे की मांग करता जैसा कि मूर्ति पर उसने लगाया होता था तो वह उस चश्मे को मूर्ति से उतार कर दे देता था और मूर्ति पर नया चश्मा लगा देता था। प्रश्न तीन, मूर्ति कपड़े नहीं बदल सकती थी, लेकिन चश्मा तो बदल ही सकती थी, क्यों और किस लिए? उत्तर, मूर्ति कपड़े नहीं बदल सकती थी, लेकिन चश्मा तो बदल ही सकती थी, क्योंकि मूर्ति पर मूर्ति पर बनी फौजी की वर्दी संगमरमर की थी, परंतु उसके मुख पर, उसके आँखों पर चश्मा नहीं था। इसलिए एक चश्मे वाला जिसका नाम कैप्टन था, उसको वह कमी बहुत खलती थी और वह उस पर आकर असली फ्रेम का साधारण सा चश्मा लगा दिया करता था। जब कोई ग्राहक उस चश्मे को मांग करता, तब वह उस चश्मे को मूर्ति से उतार कर उसको दे देता और उसके स्थान पर कोई नया चश्मा लगा देता था। प्रश्न चार, कैप्टन का यह काम आपको कैसा लगा? अपने विचार लिखिए। कैप्टन की ओर से किया हुआ ये प्रयास मुझे बहुत ही सराहनीय लगा। वह एक सच्चा देशभक्त था और उन लोगों में से एक था जो अपने छोटे छोटे योगदानों से स्वतंत्रता सेनानियों के बलिदान व उनके सम्मान और श्रद्धा को बनाए रखते हैं। वह एक अच्छा इंसान था, अपने छोटे स्तर पर ही सही, कम से कम उसने मूर्ति के अधूरेपन को पूरा करने का प्रयास तो किया। कह सकते हैं कि वास्तव में वह एक सच्चा देशभक्त था। बच्चे इसमें अपने विचार भी लिख सकते हैं। अगला संकेत, अब हालदार साहब को बात कुछ कुछ समझ में आई। एक चश्मे वाला है जिसका नाम कैप्टन है, उसे नेताजी के बगैर चश्मे वाली मूर्ति बुरी लगती है, बल्कि आहत करती है, मानो चश्मे के बगैर नेताजी को असुविधा हो रही हो। इसलिए वह अपनी छोटी सी दुकान में उपलब्ध गिने चुने फ्रेमों में से एक नेताजी की मूर्ति पर फिट कर देता था। प्रश्न एक, कैप्टन को मूर्ति में क्या अखरा था? उन्होंने इसके लिए क्या सोचा? कैप्टन को मूर्ति में नेताजी के मुख पर उनकी मुख्य पहचान उनके चश्मे का ना होना अखरता था, जिसके बिना मूर्ति अधूरी लगती थी। अतः उस अधूरेपन को पूरा करने के लिए कैप्टन चश्मे वाले ने अपने पास मौजूद बिकाऊ चश्मों में से एक असली चौड़े फ्रेम का कांच वाला चश्मा मूर्ति पर लगा दिया था।
प्रश्न दो, उसके इस कार्य से हालदार साहब कैसे प्रभावित हुए, समझाकर लिखिए। कैप्टन के मूर्ति की कमी को पूरा करने के प्रयास को सुनकर हालदार साहब उससे बहुत प्रभावित थे, जिसने अपनी देशभक्ति की भावना से मूर्ति के अधूरेपन को पूरा किया था। उन्हें गर्व हुआ और इस बात की खुशी हुई कि आज के समाज में जहां नेताजी की मूर्ति पर उनकी मुख्य पहचान उनका चश्मा लगाना ही लोग भूल जाते हैं और किसी को कोई फ़र्क नहीं पड़ता, वहीं आज भी कैप्टन जैसे लोग जो अपने योगदानों से हमारे स्वतंत्रता सेनानियों के प्रति सम्मान व श्रद्धा को जीवित रखते हैं। दरकार शब्द से आप क्या समझते हैं? कैप्टन को दरकार क्यों होती थी? दरकार शब्द का अर्थ है आवश्यकता। कैप्टन नेताजी की मूर्ति पर चश्मा ना होने की वजह से अपनी दुकान से कोई चश्मा उन पर लगा देता, परंतु जब उसके पास कोई ग्राहक आता और वैसे ही चश्मे की मांग करता जैसा कि मूर्ति पर लगा था, तब कैप्टन मूर्ति वाले को चश्मे की दरकार होने की वजह से उसे वो चश्मा वहाँ से हटाकर नया चश्मा लगा देना होता था। प्रश्न चार, उसका नेताजी की मूर्ति से क्षमा मांगने के पीछे क्या भाव छिपा होता था? जब कैप्टन को मूर्ति पर लगे चश्मे को ग्राहक मांग करता तब वह हटाकर दूसरा चश्मा लगाना पड़ता और वह मूर्ति पर से क्षमा मांगते हुए चश्मे को हटाता। ऐसा इसलिए करता क्योंकि वह एक सच्चा देशभक्त था व उसके मन में नेताजी व अन्य स्वतंत्रता सेनानियों के प्रति सम्मान व श्रद्धा के भाव जीवित थे। वह उस मूर्ति में किसी जीवित व्यक्ति की तरह ही सम्मान करता था, इसलिए जब भी कभी वह चश्मा बदलता तो उसे लगता कि जैसे नेताजी को चश्मा बदलने से असुविधा होती है और वह उनसे क्षमा मांग कर ही उसको हटाता था। अगला संकेत, पान वाले के लिए ये मज़ेदार बात थी, लेकिन हालदार साहब के लिए चकित और द्रवित करने वाली, यानी वह ठीक ही सोच रहे थे। पहला प्रश्न, पान वाला कौन था, उसका परिचय लिखिए। पान वाला एक काला मोटा खुश मिजाज व्यक्ति था। किसी के अच्छे काम का मूल्यांकन करने की क्षमता उसमें नहीं थी, इसलिए वह कैप्टन चश्मे वाले की मूर्ति का चश्मा लगाने के पीछे छिपे देशभक्ति के भाव को ना समझकर वह उसके लंगड़े होने की वजह से उसका मजाक उड़ाता था।
यह एक, वह एक सामान्य विचारों वाला व्यक्ति था जो किसी की अच्छाई और बुराई की बात का मूल्यांकन नहीं कर सकता था। प्रश्न दो, कौन सी बात हालदार साहब के लिए चकित और द्रवित करने वाली थी? उत्तर, जब पान वाले ने हालदार साहब से बड़े ही सामान्य लहजे में ये कहकर कि मास्टर मोतीलाल मूर्ति पर चश्मा बनाना भूल गया था, तब हालदार साहब चकित व द्रवित हो गए। उन्हें ये सोचकर दुख हुआ कि आजकल के लोगों में हमारे स्वतंत्रता सेनानियों के प्रति सम्मान व श्रद्धा की भावना की कमी हो गई है। तभी तो लोगों, लोग जो कि चश्मा, जो जो कि नेताजी के चेहरे की मुख्य पहचान उनका चश्मा था, उसे लगाना भूल गए और पान वाला लगाने वाले की मजाक बनाता है। प्रश्न तीन, यानी वह ठीक ही सोच रहे थे। वाक्यांश के अनुसार हालदार साहब क्या ठीक सोच रहे थे? जब पान वाले ने हालदार साहब से कहा कि मास्टर मूर्ति पर चश्मा बनाना भूल गया, तब हालदार साहब ने सोचा कि पहले वह ठीक ही सोच रहे थे कि उस मूर्ति को कस्बे के ड्राइंग अध्यापक मोतीलाल जी ने ही बनाया था और मूर्ति पर चश्मा ना होने की वजह यह थी कि या तो वह बनाना भूल गए थे या फिर पत्थर के पारदर्शी चश्मा बनाया नहीं जा सका होगा। प्रश्न चार, सेनानी ना होने पर भी चश्मे वाले को कैप्टन क्यों कहा जाता था? अपने विचार लिखिए। नेताजी की मूर्ति पर चश्मा नहीं था और ये बात कैप्टन को पसंद नहीं थी, अतः वह स्वयं को एक सच्चे देशभक्त की भांति मूर्ति को चश्मा पहनाकर अपने श्रद्धा के सुमन मूर्ति को अर्पित करता था। लंगड़ा होने के कारण वह सेना का मोर्चा तो नहीं संभाल सकता था, परंतु एक कैप्टन की भांति देशभक्त का सम्मान बनाए रखता था और स्वतंत्रता सेनानियों के प्रति अपने मन में श्रद्धा के भाव रखता था।